अगर आपको भी चलने उठने बैठने में खड़े होने में बहुत जादा मासपेशियों में दर्द होता है अगर आप लेट जाते हैं बिस्तर पर तो आपसे करवट तक नहीं बदली जाती कपड़े बदलने के टाइम नहाने के समय आपको हमेशा किसी के सहारी की जुरुत पड़ती है तो आज का मेरा ये रेमेडी आपके सारी तकलीफों को जड़ से खतम करेगा लेकिन आपको इसको लगातार पीना होगा तीन दिन में आपको बहुत ही ज़ादा डिफरेंस फील होगा और कम से कम लगातार इसको एक महीने तक पीएं फिर देखें आपका शरी कैसे फॉलाद बन जाएगा आपके शरी में जो खून की कमी है वो दूर हो जाएगी थो चानल को सबस्क्राइब वीडियो को लाइक और शेर करना बिलकुन मत भूलेगा इसको बनाने के लिए सबसे पहले आप ऐक बर्तन लेलीजे उसमें दो ग्लास पानी डालीजे पाइन डालने के बाद हम इसमें एड़ करेंगे एक चुथाई जमच सौट पाउडर, सौट क्या होता है सूखी अद्रक का पाउडर जो आपको मार्केट में परचून की दुकान से इजली मिल जाएगा, यह आपके डाइजेशन को बूस्ट करता है, आपके पुराने से पु पुराने से पुराने अर्थराइटेस गठिया को जड़ से खतम करता है, दूसरा इंग्रीडिन हम इसमें एड़ करेंगे एक चमच अजवाई, अजवाईग क्या करती है, आपके शरी से बाद को खतम करती है, अगर आपके शरी में बहुत ज़दा वायू रहती है, यह बह आपके वजन को कम करती है, जितना भी आपके शरी में जमा हुआ फैट है, उसको धीरे-धीरे पिगलाने का काम करती है, इन फैक्ट अगर आपको पीरिड्स में बहुत ज़दा पेन होता है, तो उससे भी रिलीव दिलाती है, तो आप नोटिस कर रहे हैं कि स्रफ जोड़ो आपके पुराने से पुराने गठिया, जोडो का दर्द, मासवेशो की सूजन को जड़ से खतम करता है, आपके फेस पेर नई रौनक लेकर आता है, आप नोटिस करेंगे कि अगर आप ये काड़ा पिएंगे, तो आपका चहरा पहले से कहीं जादा चमक जाएगा, आपकी aging slow down हो जाएगी आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे और आपके शरीर में खून की कमी बिलकुल गायब हो जाएगी अगर आप इन तीनों ingredient को mix करके पीते हैं रोजाना इसके साथ अब हमें क्या करना है इसको अच्छे से उबालना है उबालने के बाद जब यह कड़ करके आधा रह जाए एक गलास रह जाए तो हमें इसको छनी की मदद से छान कर एक काच की गलास में निकाल लेना है और अगर आप समें स्वाद बढ़ाना चाहते है तो थोड़ा से गुड़ा आट का लीजे गुड़ क्या करता है आपके शरीर में खून की कमी को दूर करता है क्योंकि इसमें भरपूर मातरा में iron पाया जाता है जोड़ो के दर्द को खतम करता है तो थोड़ा से गुड़ा पैट करके मिक्स करके आप इसको सुभा खाली पेट ले अगर खाली पेट आपके पास पीने का टाइम नहीं तो रात को सोने से एक घंटा पहले आप इसका सेवन जरूर करें और फिर देखें आपका शरीर कैसे फॉलाद बन जाता है आपके शरी के बिंती है आपके घर में जिनको ये तकलीफ है ना उनसे पूछ के देखिए कि वो चाहते हैं को कोई तो ऐसी दवा मिले जिससे उनका शरीर ठीक हो जाए उट बैट सके तो प्लीज आप उनसे ये वीडियो शेयर करें ऐसी मेरा चानल देखते रहिए कमेंट में अपना प